वंदे देव उमापतिं सुरगुरुं, वंदे जगत्कारणं, वंदे पन्नगभूषणं मृगधरं, वंदे पशूनां पतिं, वंदे सूर्यशशाङ्कवह्निनयनं, वंदे मुकुन्दप्रियं, वंदे भक्तजनाश्रियं च वरदं, वंदे शिवं शंकरम्।
तो हर एपिसोड में आने वाले सप्ताह का राशिफल हम आपको बताते हैं और इस बार आपका आने वाला सप्ताह कैसे रहने वाला है उसकी हम शुरुआत करने जा रहे हैं। सबसे पहले पहली राशि का जिक्र करेंगे, mesh राशि पहली राशि है।
mesh राशि। mesh राशि के जातकों को आर्थिक मामलों में समय अनुकूल है एवं धन वृद्धि भी होगी। सेहत की तरफ फोकस रखेंगे तो सुधार होगा। परिवार में साधारण समय गुजरेगा। यात्राओं को टाल दें तो बेहतर होगा, अन्यथा आपको कष्ट भी हो सकते हैं। प्रेम संबंध में बेचैनी बढ़ सकती है। अपनी वाणी को कंट्रोल में रखें, अन्यथा आपके मुंह से निकले हुए कटु शब्द आपके अपनों को दुख पहुंचा सकते हैं। कार्यक्षेत्र में इस महीने किसी नकारात्मक समाचार को सुनकर मन दुखी हो सकता है। महीने के अंत में मन प्रसन्न रहे।
पंडित जी, mesh राशि के जो जातक हैं उनके लिए कोई खास उपाय?
जी, इनके लिए उपाय है चांदी के पात्र में जल लेकर उसमें दूध मिलाकर भगवान शिव को अर्पण करें।
अगली राशि vrishabh राशि है।
जी, vrishabh राशि के जातकों के लिए आर्थिक मामलों में यह समय अनुकूल होता जाएगा एवं धन वृद्धि के शुभ संयोग बनेंगे। साझेदारी में किए गए निवेश आपके लिए शुभ फलदायी होंगे। आपका परिवार आपके सुख और दुख में साथ देगा। सेहत में भी अच्छे सुधार इस महीने दिखाई देंगे। यात्राओं को इस माह टाल देना ही बेहतर रहेगा। प्रेम संबंध में प्रतिकूल स्थितियां बन सकती हैं। कार्यक्षेत्र से संबंधित समाचार एंजाइटी बढ़ा सकते हैं।
इन जातकों के लिए क्या खास उपाय हो सकता है पंडित जी?
जी, इनके लिए सुपाच्य भोजन करें और फल का सेवन करें।
जी, अगली राशि mithun राशि तीसरी राशि है।
जी,
mithun राशि के जातकों के लिए ये सप्ताह कैसे रहने वाला है पंडित जी बताएंगे।
mithun राशि के जातकों को कार्य क्षेत्र में उन्नति होगी एवं कोई मातृतुल्य महिला आगे बढ़कर इस संबंध में आपकी मदद भी करेगी।
जी,
आर्थिक मसले लोगों की राय मशवरा लेने के पश्चात धन वृद्धि लेकर आएंगे। प्रेम संबंध सुदृढ़ होंगे। इस माह से आपकी लव लाइफ में काफी बदलाव नजर आते जाएंगे। सेहत में आप जितना अधिक यथार्थवादी रहेंगे उतना अधिक ही सुकून भी रहेगा। परिवार में जश्न का माहौल रहेगा। यात्राओं को इस माह टाल देना बेहतर होगा। महीने के आखिरी पड़ाव में किसी पितृतुल्य व्यक्ति को लेकर मन चिंतित हो सकता है।
इनके लिए क्या खास उपाय हो सकता है पंडित जी?
जी, इनके लिए उपाय है हरी सब्जी, हरा कपड़ा बुधवार के दिन किसी को दान करें।
जी। अगली राशि का रुख करेंगे, kark राशि अगली राशि है।
जी, kark राशि के जातकों को कार्य क्षेत्र में उन्नति होगी और कहीं से सुखद समाचार की भी प्राप्ति होगी। धन वृद्धि के संयोग तभी बनेंगे जब आप अपनी तरफ से ठोस निर्णय लेने में सक्षम हो पाएंगे। परिवार के सानिध्य में सुखद समय व्यतीत होगा। इस माह अपनी सेहत की तरफ ध्यान देने की आवश्यकता है। नाक, कान, मुंह से संबंधित कष्ट बढ़ सकती है। बुखार आदि की तरफ भी ध्यान देने की आवश्यकता है। प्रेम संबंधों में शनैः शनैः सुधार होता जाएगा। यात्राओं द्वारा भी अच्छे परिणाम सामने आएंगे, हालांकि आपकी अपेक्षाओं से कमतर ही रहेंगे। मई के अंत में समय सुखद बीतेगा।
पंडित जी, इस राशि के जो जातक हैं उनके लिए कोई खास मंत्र?
जी, उनके लिए ओम ह्रीम हराय नमः इस मंत्र का जाप करना चाहिए।
अगली राशि singh राशि है। singh राशि के जातकों के लिए आने वाला सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी बताएं।
जी, singh राशि वाले जातकों को कार्य क्षेत्र में काफी रिलैक्स महसूस करेंगे एवं प्रोजेक्ट भी समय पर पूर्ण होते जाएंगे। आर्थिक धन वृद्धि के शुभ संयोग बन रहे हैं। प्रेम संबंध में इस माह आप काफी बिजी रहेंगे एवं आपसी प्रेम भी बढ़ेगा। सेहत में भी अच्छे सुधार इस माह से दिखाई देंगे। घर परिवार में सुख समृद्धि बनी रहेगी एवं यह भी हो सकता है कि आपके घर में कोई धार्मिक समारोह में शामिल भी हो। यात्राओं को करने के तौर तरीकों में आपको काफी बदलाव नजर आएंगे। महीने के आखिरी चरण में हो सकता है अचानक से किसी नकारात्मक समाचार का सामना करना पड़े।
इससे बचने के लिए इनके पास क्या उपाय हो सकता है पंडित जी?
इनके लिए उपाय है माणिक्य धारण करें।
हम्म। अगली राशि kanya राशि है। kanya राशि के जातकों के लिए आने वाला सप्ताह सुखमय रहेगा या नहीं, पंडित जी बताएंगे।
जी, kanya राशि के जो जातक हैं उनको कार्य क्षेत्र में उन्नति होगी एवं मई की शुरुआत में ही इस संबंध में कोई सकारात्मक समाचार की प्राप्ति हो सकती है। धन वृद्धि के भी शुभ संयोग बनेंगे एवं धैर्य के साथ अपने निवेशों की तरफ ध्यान देंगे तो बेहतर परिणाम आपके सामने आएंगे। सेहत में भी अच्छे सुधार इस माह नजर आ रहे हैं एवं आपकी तंदुरुस्ती बनी रहेगी। परिवार में कुछ ठोस निर्णय लेने की आवश्यकता है एवं हिम्मत कर उन पर अमल करेंगे तो भविष्य में आप सुखी रहेंगे। यात्राओं को इस माह टाल देना चाहिए। मई के आखिरी पड़ाव में आपका मन अशांत रहेगा।
पंडित जी, इस राशि के जो जातक हैं उनके लिए लिखा गया है कि आ, मतलब मई के आखिर में, यानी कि इस महीने के आखिर में उनका मन विचलित हो सकता है। इससे बचने के लिए कोई खास मंत्र, खास उपाय?
जी, इसके लिए इन्हें ओम होम जूम शाह इस बीज मंत्र का जाप करना चाहिए।
अगली राशि tula राशि है। tula राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसे रहने वाला है पंडित जी बताएंगे।
कार्य क्षेत्र में tula राशि वालों को उन्नति होगी एवं आप अपने सहयोगियों के साथ अच्छी अंडरस्टैंडिंग बनाकर अपने प्रोजेक्ट को सफल बनाने में सक्षम रहेंगे। सेहत में अच्छे सुधार इस माह दिखाई देंगे एवं इस संबंध में आपको किसी ऐसे व्यक्ति की मदद प्राप्त होगी जिनकी आर्थिक पकड़ बहुत मजबूत है। आर्थिक धन वृद्धि साधारण रहेगी, प्रेम संबंध रोमांटिक रहेंगे एवं आप अपने साथी के सानिध्य में सुखद समय व्यतीत करेंगे। परिवार में आपको इस माह से काफी अच्छे बदलाव नजर आएंगे। यात्राओं को इस माह टाल दें तो बेहतर रहेगा और मई के आखिर में आप अपने विरोधियों को परास्त करेंगे एवं जीत का जश्न भी मनाएंगे।
पंडित जी, tula राशि के जो जातक हैं उनके लिए क्या खास उपाय रह सकता है?
जी, ओम नमः शिवाय पंचाक्षर मंत्र का यथाशक्ति जाप करना tula राशि वालों के लिए बेहतर रहेगा।
जी। हम्म। अगली राशि vrishachik राशि है। vrishachik राशि के जो जातक हैं उनके लिए सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी?
जी जी, vrishachik राशि के जातकों को आर्थिक मामलों में समय अनुकूल है एवं धन वृद्धि होगी।
हम्म।
कोई नया निवेश आपके लिए शुभ परिणाम लेकर आएगा। यात्राओं द्वारा शुभ परिणाम सामने आएगा। परिवार में थोड़ा सा रिलैक्स होना सीखें तो बेहतर होगा। सेहत में बंधन महसूस कर सकते हैं एवं इस तरह इस तरफ ध्यान देने की आवश्यकता है। कार्य क्षेत्र में समय अनुकूल नहीं है एवं कुछ हानि भी हो सकती है। प्रेम संबंध में भी किसी महिला को लेकर मन अशांत हो सकता है। मई के अंत में किसी भी महत्वपूर्ण निर्णय को टाल दें तो बेहतर रहेगा।
इस असमंजस की स्थिति से उभरने के लिए इन जो राशि के जातक हैं उनके लिए क्या खास उपाय है पंडित जी?
जी, इनके लिए 11 बेलपत्र भगवान शिव के लिए सोमवार के दिन चढ़ाना श्रेयस्कर है।
जी। अगली राशि dhanu राशि है। dhanu राशि के जो जातक हैं उनके लिए सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी?
dhanu राशि के जातकों को कार्य क्षेत्र में उन्नति भी होगी एवं साझेदारी में किए गए कार्य आपके लिए शुभ परिणाम लेकर आएंगे। आर्थिक धन वृद्धि के भी शुभ संयोग बनेंगे। प्रेम संबंध सुदृढ़ होंगे एवं उन्हें और सुंदर बनाने के लिए कई अवसर आपको इस माह में प्राप्त होंगे।
हम्म।
सेहत में भी काफी सुधार इस माह से दिखाई देने लगेगा। आपके परिवार में काफी बदलाव नजर आ रहे हैं और इस माह से आपकी जीवन शैली धीरे-धीरे बदलती चली जाएगी। यात्राओं द्वारा भी शुभ संयोग बनेंगे एवं आप सुख समृद्धि को प्राप्त होंगे।
इनके लिए कोई खास मंत्र पंडित जी?
जी, इनके लिए मंत्र है ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम मा उर्वारुकमिव बंधनान मृत्योर्मुक्षीय मामृतात्। इस मंत्र का जाप करना श्रेयस्कर है।
अगली राशि maker राशि है पंडित जी।
जी, maker राशि के जातकों को कार्य क्षेत्र में उन्नति होगी एवं कोई महिला इसमें आगे बढ़कर आपकी मदद करे। परिवार में आपसी प्रेम बढ़ेगा एवं बच्चों द्वारा खुशियां दस्तक देंगी। प्रेम संबंध में सुखी रहेंगे, लेकिन आपके द्वारा किए गए प्रयासों के बल पर अनुकूल स्थितियां बनती रहेंगी। आर्थिक व्यय इस माह अधिक रहने वाले हैं एवं आपको अपने निवेशों की तरफ ध्यान देने की आवश्यकता है। सेहत की तरफ भी इस माह ध्यान अवश्य दें। मई के आखिर में आप किसी बेहतर स्थान पर शिफ्ट होने का भी मन बना सकते हैं।
और इनके लिए क्या खास उपाय हो सकता है?
जी, इनके लिए उपाय है पीपल के पेड़ पर इन्हें जल चढ़ाना शुभदायक रहेगा।
अगली राशि kumbh राशि है। kumbh राशि के जातकों के लिए सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी?
जी, kumbh राशि के जातकों को आर्थिक धन वृद्धि की शुभ संयोग बनेंगे एवं आपको सफलता अवश्य प्राप्ति होगी। इस संबंध में आपको किसी ऐसे व्यक्ति की मदद प्राप्त हो सकती है जिन्होंने मेहनत कर एक मुकाम हासिल किया हो। प्रेम संबंध में रोमांस सनई सनई पदार्पण करेगा। कार्य क्षेत्र में वैसे तो अनुकूल परिणाम सामने आएंगे, लेकिन फिर भी एक खलिश मन में बाकी रहेगी। सेहत की तरफ आपको खुद ही ध्यान देना होगा, तभी आपकी तंदुरुस्ती बरकरार रहेगी। यात्राओं को टाल दें तो बेहतर रहेगा। माह के अंत में आपकी बेचैनी भी बढ़ सकती है।
और इस बेचैनी को कम करने के लिए इनका खास उपाय क्या हो सकता है?
जी, इनके लिए दूध और दही मिलाकर के भगवान शिव पर चढ़ाना चाहिए।
हम्म। अगली और आखिरी राशि meen राशि है। meen राशि के जो जातक हैं उनके लिए सप्ताह कैसा रहेगा पंडित जी?
जी, meen राशि के जातकों की कार्य क्षेत्र में उन्नति होगी एवं संयम से काम लेंगे तो आपको बेहतर परिणाम आपके सामने आएंगे। धन वृद्धि के शुभ संयोग बनेंगे एवं आप अन्य लोगों से मिलकर राय मशवरा करेंगे तो बेहतर परिणाम आपके सामने आ सकती है। सेहत नासाज रहेगी एवं इस तरफ ध्यान अवश्य दें। प्रेम संबंध में मई के उत्तरार्ध में सुंदर संयोग बनेंगे एवं सुधार आएगा। यात्राओं को इस माह टाल देना बेहतर रहेगा। मई के आखिर में जीवन में थोड़ा तनाव भी बढ़ सकता है।
उम्मीद करते हैं इन सभी उपाय से आपका जो आने वाले सप्ताह है वो सुखमय रहेगा। अगली बार फिर हाजिर होंगे एक नए भविष्यवाणी के एपिसोड के साथ। नमस्कार।
नमस्कार। ओम नमः शिवाय।